हेलो फ्रेंट्स एलेक्रेशन गुरुजी चैनल में आपका स्वागत है मैं देचंद कुमार वर्मा आपके लिए आज एक नया बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट लेकर हम फ्रेंट्स जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे सामें एक राधर केशन जी की फोटो है तो फ्रेंट् सब्सक्राइब करें देख लेक्राइब करें तो यहां पर मेरे पास एक बारा जीरो बारा का ट्रांसफार्मर है जो मेरे कोई एप्रोक्स पचास रूपर का पचेस हुआ है और यहां पर कुछ दायोड है जो एक को डीची में करेंगे तो यह दो रूपर का एक परचेस हुआ है तो इसमें चार डायोड लगे ही जिससे हम ब्रिज रेक्टिफायर बनाएंगे और यहां पर एक मेरे पास कैपेसिटर है लिक्विट कैपेसिटर जो मेरे को एप्रोक्स पांच रूपर प बना देंगे तो चलो फ्रेंट चलते वीडियो की तरफ और इसके अंदर इसको इसको सी तो यहां पर देख पारίζों मेरे पास एक डायोड है तो इस डायोड के अंदर दौ टर्मिनल आपको दिख रहोंगे इसमें आगे यहां प में लाइनिंग है और पिछे पूरा ब्लैक तो यह लाइनिंग वाला पॉर्षन नहीं अपना है एनोड और जो पीछे वाला पॉर्षन है वो है टैतोर तो हम यहां पर ब्रिज रेक्टिफायर बनाने के लिए क्या करेंगे दो वाइट वाइट को एक साध्र जोडेंगे और दो इधर से ब्लैक ब्लैक को एक साइट यहां पर फ्रेंड्स जो आपको white line दिख रही है यह हमारी हो जाएगी DC positive और यहां पर जो पीछे दोनों सिरे black है यह हो जाएगी DC negative और बाकी जो दो सिरे white और black white और black बजगए यह दोनों हो जाएगे हमारे AC के लिए 12 volt AC के लिए जो हम transformer से direct जोड़ेंगे अब यहां पर हम पर जो एक capacitor था आपने देखा था इसमें जो यह white lining है यह हमारा सिरा हो गया negative का और यह जो दूसरा सिरा बजगया यह हो गया positive का अब इसको हम इस परकार से जो DC की white lining थी उसके साथ इसको positive के positive से जोड़ेंगे और negative को negative के साथ जोड़ देंगे तो एक सक्टर मैंने इसके connection है वो कर लिया है यह यहां पर हमारा पास एक bridge rectifier बनके तयार हो गया अभी इसके अंदर हम 12 volt supply देंगे और फिर हमारा जो light है उसको photo के अंदर install करेंगे यहां हमारा पास एक transformer है फ्रेंट्स इसमें देख पारेंगे एक तरफ दो terminal है और एक तरफ तीन टर्मिनल है जिते दो टर्मिनल है यहांपे तो हमारा को 220 supply देनी है और यहांपर आप देक पारेंगे 12-0-12 लिख रहा है यानि कि जो 0 लिख रहा है वो हमारा पास यहां पे neutral नूटल का काम करेगा और जो साइड़ वाले हैं वह बारा-बार वोल्टेज के काम करेंगे तो यहाँ पर एक नूटल और एक बारा के साथ हम यहाँ पर धो तार जोर लेता हूं है कि यहां मैंने supply के दो ताड जोड लिए हैँ अब यहां पर क्या करेंगी फ्रेंट्स हम जो हमारा यह ब्रीज रेक्टिफायर है उसको डायरेक्ट यहां पर 12 वोल्टेज से कनेक्ट कर देते हैं जिस चाहिए से हमारको एसी दे नीए हैं वहां से हम इसको 12 वोल्टेज से ज तोड़ते हैं कि जो दूसरी साइड है यहां पर इसको हम यहां पर कनेक्ट कर लेंगे इसके कनेक्शन तो फ्रेंड्स हमार पास हो गए हैब यहां पर जो दो पॉंट्स हमार पास बच्रे यह डीचे क्या है तो सबस्चे पहले हम हमारी फोट्स के अदर led light लगा लेते हैं उसके बाद में इसके अंदर उसके कनेक्शन देंगे अब फ्रेंड्स इसके अंदर यहां पर आप किनारी किनारी देख रहोंगे इस किनारी के पर हमारी जो लाइट है इसी लाइट उसको इंस्टॉल कर लेता है अब इस फोटो को करते हैं वापस बंद और फिर उसके बाद में इसको सप्लाई देके आपको दिखाता हूं कि यह तिस तरीके का लुक दे रही है यह फ्रेंट्स हमार पास जो फोटो के दो तान निकले वेते हैं डी सी पोजिटिव नेगेटिव के इसको कनेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर देख लेना जहां पर वाइट वाइट लाइनिंग है डायोड की उस पर दो हमारे को पोजिटिव सीरह लगाना है और यह ब्लेक सी फोटो किस तरीके से लुक अपना देती है वह यहाँ पर देखते हैं तो पहले हमारे स्टूडियो की साथ लाइट बंद कर देते हैं और फिर उसके बाद में इस फोटो की लाइट चलाकर देखते हैं देख सकते हो आप कि हमारी फोटो है वो कितना अच्छा लुक दे रही है एक मार्केट में मिलने वाली पास से पास शेजार की फोटो से बहुत ही और बहुत ही अच्छी लग रही है यह जो हमने मातर और मातर सोरपे के अंदर टैयार कर दी है देखा फ्रेंड्स आपने तो मैंने कैसे नॉर्मल सी फोटो को LED लाइट वाली फोटो पना दी है तो यह देखने वे अंदर बहुत ही आपको अच्छी लग रही होगी यह मेरे को कमेंट करके आप जरूर से जरूर बताना ठीक है फ्रेंड्स आज का हमारे जो नए ने प्रोजेक्स और नए टॉपिक के साथ आपको बहुत ही अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर आ सके ठीक है फ्रेंज थैंक यू